जी बच्चों, आपके channel Read and Learn with Ranjeet Kumar channel में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम लोग करने वाले हैं कक्षा आठवीं संस्कृत ऐटग्रेड abhyas pustika में हमारा आज चतुर्दशा पाठ देवी अहिल्या जी के बारे में है। आज हम लोग चौदहवें नंबर का चैप्टर करने वाले हैं, फोर्टीन नंबर का, जिसमें हमारा पहला प्रश्न आपके सामने ये रहा। पर बच्चों, अगर आप चैनल में नए हो और आप पूरे वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को पहले सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यही चैनल आपको पूरे के पूरे वीडियो प्रोवाइड कराता है सभी सब्जेक्ट के और पूरी महत्वपूर्ण जानकारी भी आपको देता है। अगर बच्चों आपको कुछ पूछना है तो प्लीज़ कमेंट करके अवश्य पूछिएगा। पहला प्रश्न है, आदि शंकर मंडन मिश्रो मध्य शंकर शास्त्रार्थ चर्या। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका उत्तर हो जाएगा आपका, एक सेकंड बच्चों, इस पे टिक नहीं लगा है, आप टिक लगा लीजिएगा, यहाँ पर थोड़ा छूट गया है टिक, तो यहाँ पर आप लगा लेंगे पहले का उत्तर आदि शंकरा मंडमिश्रो मध्य शास्त्राचर्या। सॉरी, हमने ये आपके लिए रखा है बच्चों, हमने पूरे वीडियो में आपको सॉल्यूशन दिया है, पर ये दो क्वेश्चन हमने इसके लिए छोड़ा है कि आप इसके उत्तर बताएं। आपको हम दो यहाँ पर वो कर देते हैं, आपको बताना है बाकी में से कौन है। एक भोपाल नगर नहीं है इसका, फिर बाकी तीन में से बताइए आप कौन है, ठीक है। अगला प्रश्न है, अहिल्या व्यक्तित्व वर्तते। अहिल्या का व्यक्तित्व कैसा था? बहुमुखी था कि एकमुखी था कि दुर्मुखी था, अधोमुखी था? बच्चों आप जरूर बताइएगा, ठीक है, इन दोनों में से कौन सा उत्तर है। अगला प्रश्न देखेंगे, आपको उत्तर आगे मिलने वाला है, आप जरूर ध्यान से देखिए इस वीडियो को पहले। देवी अहिल्या कस्य पुत्रवधु आसीत्? देवी अहिल्या किसकी पुत्रवधु थी? तो मल्हार रावस की। अगला प्रश्न है, इंदौर नगर से हृदय में हृदय में का प्रेक्षणीय यह, तो राजवाड़ा। तो आपको उत्तर समझ आ गया होगा बच्चों, पहले का क्या आने वाला है, इंदौर नगरा। अगला प्रश्न देखो, हमारा पांचवा प्रश्न है, मालेव रावत से मातु नाम किम? मालव राव की, माले राव की जो माता है उनका नाम क्या था? तो अहिल्या था बच्चों। उज्जैनिया प्राचीन नाम किम? उज्जैनी का प्राचीन नाम क्या है? तो उज्जैनी का प्राचीन नाम क्या है बच्चों? अवंतिका। अगला प्रश्न क्या है, मालव क्षेत्र से नदीनाम नामानि लिखत। मालव क्षेत्र में नदियों के नाम लिखिए। तो नर्मदा, क्षिप्रा, सिवना, चंबल नदी भी अस्ति। ये पूरी की पूरी नदी नर्मदा, क्षिप्रा, सिवना और चंबल पाई जाती हैं। आठवां प्रश्न क्या है बच्चों, महेश्वर स्थाने शास्त्रार्थचर्या कयो मध्ये अभवत्? तो महेश्वर स्थाने शास्त्रार्थचर्या आदि शंकरा मंडमिश्रो मध्ये अभवत्। किसके मध्य में? आदि शंकरा के मध्य में।
नौवां प्रश्न आपके सामने है बच्चों, अहिल्याया शासन व्यवस्थाया का विशिष्टता, अहिल्या के शासनकाल की क्या विशेषता थी या क्या विशेषता है? तो अहिल्या शासन व्यवस्थायाम अर्थनीति, रक्षनीति, विद्या प्रीति च भवति। उसका अर्थ की दृष्टि से, रक्षा की दृष्टि से और विद्या की दृष्टि से बहुत ही अच्छा शासन था। अगला प्रश्न दसवां, अनूपदेशस्य राज्ञा कहा। अनूपदेश के राजा कौन है? अनूपदेशस्य राज्ञा सहस्त्रा प्राजुनस्य। तो ये उत्तर लिख लीजिएगा आप दसवां का। अब हम लोग चलते हैं ग्यारहवें पे। ग्यारहवा क्या कह रहा है बच्चों? पाठे समागता नाम प्राचीन व्यक्ति नाम स्थानाम ग्रंथनाम चा नामानि लिखत। बच्चों प्राचीन स्थान ग्रंथ के नाम आपको लिखना है और प्राचीन व्यक्ति के। तो अहिल्याबाई, मालव क्षेत्रे, महेश्वरा, राजवाड़ा, अवंतिका, जीवधर्मा, इस प्रकार से आप इसका उत्तर कर लेंगे। प्लीज़ बच्चों चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, इतनी मेहनत से हम आप लोगों को बहुत अच्छे सॉल्यूशन देते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पाठाधारेण माहिष्मती नगरस्य विषये लिखत। पाठ के आधार पर माहिष्मती नगर की विशेषता लिखिए। तो राज्ञा माहिष्मती निर्मिता महस्यति अधुना महेश्वर नगरम नगर में अस्ति। तो इस प्रकार से क्या कह रहा है वो, पाठ के आधार पर महिष्मती नगर की विशेषता लिखना था। तो राजा ने निर्मित किया महिष्मती नगर को, तो उसका अब आधुनिक नाम क्या हो गया है, महेश्वर नगर हो गया है। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से आप इस पूरे अध्याय को कर लीजिएगा। बच्चों कुछ डाउट है तो कमेंट करके पूछेगा, और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ठीक है बच्चों, हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.